आज हम बात करेंगे आप सभी के बीच एक ऐसी कंपनी के बारे में जो हिंदी में चर्चाओं का विषय बनी हुई है, लगातार तेजी की तरफ आगे बढ़कर दिख रही है। कीमत केवल पाँच रुपये के आसपास है। चर्चाओं का विषय बनी तो हमारी टीम ने और हमने भी काफ़ी रिसर्च किया और आप तक लाने का प्रयास करें। जाने की कंपनी के बारे में देखेंगे कितनी तेजी आई Stock में पिछले कुछ समय से, क्या ये शेयर आने वाले भविष्य में अच्छा रिटर्न दे भी सकता है या सिर्फ बातें हो रही है, समझने का प्रयास करते हैं। इंटेग्रा एसेंशियल लिमिटेड कंपनी साल 2007 से एग्रो प्रोडक्ट सेगमेंट में अपना व्यापार कर रही है। एग्रो के अलावा textile, garment, infrastructure, material, energy development, power production, renewable energy segment में भी अपने आप को मजबूत करते दिखाई देने लगी है। कंपनी लगातार प्रॉफिट कमाने के बाद भी अपने निवासियों को डिविडेंड राशि नहीं दे रही है, जो इस कंपनी के लिए एक बेकार बात निकाल कर आती है। जाने इंटेग्रा एसेंशियल लिमिटेड के फंडामेंटल। बिल्कुल आपको बता दे, इस कंपनी ने अपने कर्ज को काम किया है। क्वार्टर रिजल्ट्स में इंप्रूवमेंट लेकर आई है, लगभग कर्ज मुक्त हो चुकी है। मार्केट कैप 428 करोड़ रुपए का है। शेयर प्राइस चार रुपए के आसपास है। अभी के समय फेस वैल्यू एक रुपया की है। सालाना दर से कंपनी की सेल्स लेकर तो बढ़ती दिख रही है। नेट प्रॉफिट कंपनी का पॉजिटिव दिखने लगा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो बीस प्रतिशत के आसपास है और एक परसेंट के आसपास क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल्स की होल्डिंग है। इंस्टीट्यूशनल्स में यहाँ से पैसा निकाल लिया है, जो इस कंपनी के लिए बेकार बात साबित होती है। आखिर क्या हुआ ऐसे कंपनी में जो इंस्टीट्यूट निकल चुके हैं? जाने इंटेग्रा एसेंशियल लिमिटेड से जुड़े अपडेट। बिल्कुल हाल ही में एक बड़ी खबर निकल कर आई है, जिसके अंदर कंपनी द्वारा एक्सचेंज फीलिंग में दी गई जानकारी के अनुसार कंपनी के पास लगातार रिपीट बिजनेस अपने क्लाइंट के द्वारा मिल रहा है, जो इस बात को पक्का करता दिखाई देता है कि कंपनी अपने आप को मजबूत कर रही है, अच्छा काम दे रही है। कंपनी के लिए डिलीवरी अच्छी, कंपनी की रिलायबिलिटी अच्छी दिखाई दे रही है, क्लाइंट उनके ऊपर भरोसा कर रहे हैं, इस बात का अनुमान लगाया जा रहा है। डिस्क्लेमर, आपने जो न्यूज़ पढ़ी उसका मकसद केवल आपको जानकारी देना है। हमारी channel equity news stock market के कंपनी की latest news, bonus, dividend, IPO की इंफॉर्मेशन देने का काम करती है। भारतीय शेयर मार्केट जोखिम के अधीन होता है, जिसे आपका आर्थिक नुकसान हो सकता है, जिससे निवेश करने से पहले किसी विशेष सलाहकार की सलाह लेना आवश्यक है और हमारी चैनल सेबी द्वारा रजिस्टर्ड भी नहीं है।